और कमूलिटी सूपर फास्ट की शुरुवात इस वक्त की पांच बड़ी खबरों के साथ पहली खबर तो यही है कि शुरुवाती दौर में जो गिरावाट हमने गोल्ड में देखी थी वो गिरावाट अब गायव हो गई है खत्म हो गई है गोल्ड का मार्केट हरे निशान में लौट चुका है 31,600 रुपए के उपर MCX पर इस वक्त गोल्ड में ट्रेड हो रहा है और चांदी का भाव 37,500 रुपए के करीब है अंतराष्टिय बाजार में भी दाम करीब करीब पांच डॉलर तक बढ़ चुके हैं और 1295 डॉलर प्रती और्स के करीब है अंतराष्टिय बाजार में गोल्ड का भाव अब बात करते हैं कच्चे तेल की क्रूड में तेजी बढ़ी है और ब्रेंड का भाव 68 डॉलर के उपर टिका है डॉलू टी आई क्रूड का भाव 60 डॉलर के बहत करीब है और MCX पर कच्चा तेल 4,150 के उपर चला गया था अब थोड़ा सा नीचे है लेकिन अभी भी मार्क करीब करीब एक परसेंट की तेजी के साथ ट्रेड कर रहा है मेटल मार्केट को देखते है मेटल में आज हबते के आखरी कारवारी दिन अच्छी चमक लोटी है ठीक ठाक तेजी है और 450 की तरफ तेजी से कॉपर का मार्केट आगे बढ़ रहा है बाकी जो मेटल के काउंट है वहाँ पर भी तेजी है और यह तेजी इसलिए है क्योंकि बाजार को इस बात की उमीद है कि इस वीकेंड तक अमेरिका और चीन के बीच ट्रेड दील पर सहमती बन जाएगी और उसी उमीद को देखते हुए मेटल का मार्केट आगे बढ़ रहा है तेजी के साथ ट्रेडिंग शुरू करने की मंजूरी सेवी की तरफ से मिल गई है और हमें ख़बर यह भी मिली है कि इस सब गोल की ट्रेडिंग भी जल्द आएसी एक्स पर शुरू हो सकती है पाचवी खबर यह है जो खबर हमने आपको आज साड़े ग्यारा बजे दिखाई थी कि एमसी में और सेवी ने इस मुद्दे पर माफ की जगा बीएसी ने इस मुद्दे पर एमसी एक्स से जवाब मांगा था और एमसी एक्स ने बीएसी को जवाब दिया है नहीं दी गई और जिस अधिकारे का निलम्बन किया गया है उन्होंने इंटर्नल कमिटी में इसे चुनोती दी है कि आखिर उनका निलम्बन क्यों किया गया ठीक है तो यह पांच खबरे और आब बात करेंगे आज की कुछ महत्पून कॉल्स की जहां पर आप ट्रेड कर सक आपका अपना व्यू क्या है? अच्छी खासी हम राली इसमें देख सकते हैं. आज के लिए क्या करें? आज तो मिर्तुन्जा जी जो भी रिकवरी आए अभी देखिए बाटम से 100 रुपे की रिकवरी है हो सकता है 100 रुपे की और रिकवरी यहां से देखनों को मिले हमें. एकतिस साथ साथ सो तक भी बज रांदी में किस तरह का ट्रेड आप देख रहे हैं? सिल्वर में 37,600, 650 के असपस बिकवाली के सला रहेगी. 37,900 का स्टॉपलस रखना चाहिए. पहला लक्षे 37,200 लगता है, दूसरा 36,900. ओके तो सिल्वर में आप कह रहे हैं की बेच कर चलें. कच्छा तिल भी आपको भी नीचे ही दिख रहे हैं? बेकवाली गड़ना ज्यादा मुनासिब रहेगा. आज मेटल के मारकेट ने तो कमाल कर दिया राजीब जी. लगतार सुस्टी के दौर से गुजरने वाले मेटल आज अच्छी टेजी के साथ ट्रेड कर रहे हैं. क्योंकि मारकेट को ये लग रहा है कि इस वीकेंड तक अम मर्ज होते हुए देखा और और एलमी में भी देखे जो इन्वेंटरी जाओ लगातार नीचे है तो दो दो न्यूज हो गई जिसके कारण बजार में रिकवरी आई और मुझे लगता है शौट कवरिंग भी थोड़ा और बजार यहां से दो तीन रूपे और रिकवरी करने वाला है इस चना टेकनिकल ग्राउंड पर बात कर रहा हूं काफी अच्छा चार्ट पर दिख रहा है तिरताली सो बैली सो असी एक च्छे लेवल हैं के लिए बैली सो थीस का स्टाप लाई सकते हैं पहला लक्षे में तरिताली सो असी लगता है और फिर दूसरा जवाब पहला सवाल था राजेंदर सिंग का पूचिए सिंगसाब अलो जी फूचें जी पूच्छा थार पूचिए पिसंग को नेक्स्ट मन्त का ज खरिदें या बेचें बताइए राजीब जी जो अगले महीने का जिंक है और इस महीने के जिनक में जो गैप है वह इंपोर्ट ड्यूटी का गैप है क्योंकि अगले महीने का जिनक डिलिवरी कॉंट्रैक्ट है तो पहले तो अब डिफरेंस को समझ के चलिए ऐसा नहीं है कि ये रोल ओवर गैप है ये एक इंपोर्ट ड्यूटी का गैप है वो तक्रीबन 7-8 परसेंट होता है तो दोसो अठ्रा साड़े अठ्रा का असपास अगला कॉंट्रैक्टेट कर रहा है थोड़ा सा यहां पर मुझे लगता है कंसॉलिडेट करेगा बजार अधरवार दोसो स यह राय आपके लिए जिंग के ऊपर है 204 के ऊपर फिलहाल यह कॉंट्रैक्ट ट्रेट कर रहा है ओके आगे बढ़ते हैं कुछ और की बात करते हैं जहां पर आपके लिए ट्रेट का मौका बनेगा इस बीच ऐलमूनियम में बड़ी तेजी देख रही है दो परसेंट से ज्यादा की तेजी एंसी एक्स पर ने ने चौथाई फिज़ी है और नेक्स्ट मंत में अच्छी खासी तेजी यहां पर देख रही है अगले कॉंट्रैक्ट में अपरेल के कॉंट्रैक्ट में तो रा अल्मुनियम है ये डिलिवरेबल कॉंट्रेक्ट है तो काफी सारे शॉर्ट सेलर्स ने हमने शॉर्ट पोजिशन काट किये होंगे तो उस कारण से अपर सरकेट लगा और जब उनका पोजिशन खतम हुआ तो बजार वापिस अपने रेट पर आया अल्मुनियम भी मुझे थो से और 148 के टार्गेट के लिए ओके ठीक है तो यह राय आपके लिए है एल्मुनियम के उपर बहुत बहुत शुक्रिया राजीब जी आपका हमसे जूरने के लिए बताने के लिए कि आज कमोडिटी में कहां पर कमाई के मौके बनेंगे तो फिलाल इस बुलेटिन में इतन कर दो एल्म